Hello everyone, welcome to Study IQ। और आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे 2 July के Current Affairs. और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal और ये Current Affairs हम सुबह 4 बजे अपलोड करते हैं, तो आप इसको देखा करें, ठीक है। आप किसी भी गवर्नमेंट exam की तैयारी कर रहे हैं, Current Affairs आपका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो अच्छे से आपको पढ़ना है। और इस वीडियो की जितनी भी जानकारी होती है अगर आपको यूट्यूब से नहीं मिलती तो आपको टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन कर लेना है Dr Vipan Goyal से। यहाँ पे मेरे साथ one lakh thirty two thousand plus बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप पे आके जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं। अगर आप गवर्नमेंट exam की तैयारी कर रहे हैं और यहाँ पे आपका जीएस का पार्ट आता है, जनरल अवेयरनेस का पार्ट आता है, जिसमें पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी वाले टॉपिक्स आते हैं, तो मेरे दो पेड कोर्सेज 10,000 एम सी कोर्स और जीएस कोर्स परचेज कर सकते हैं हमारी वेबसाइट StudyIQ डॉट कॉम और हमारी ऐप Study IQ ऐप के ऊपर। दोनों हमारे बेस्ट सेलिंग कोर्सेज में आते हैं। Start with the first question. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो है जेन गार्डन और काइजान अकेडमी जो है कैजान अकेडमी ये स्टार्ट करी गुजरात के अंदर। कौन से शहर में इन्होंने जो है इसको इनॉग्रेट किया? ये इनॉग्रेट किया इन्होंने अहमदाबाद में। आंसर इसमें क्या बनेगा? फोर्थ ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और इस यूनिवर्सिटी को शो करके इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या बताया कि there is a close bond between the India and the Japan. India और जापान का क्लोज बॉन्ड के बारे में भी इन्होंने बताया। गुजरात की बात करते हैं, गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर और सबसे बड़ी शहर है आपका अहमदाबाद। और यहाँ पे आचार्य देवव्रत जो हैं आपके गवर्नर हैं और सीएम कौन है यहाँ पे? विजय रूपानी जी। और यहाँ पे बहुत सारे नेशनल पार्क है, गिर नेशनल पार्क जो आपका एशियाटिक लायंस के लिए बड़ा फेमस आपका नेशनल पार्क है। और इसके अलावा ब्लैक बक नेशनल पार्क है, gulf of Kutch national park है, वंसदा नेशनल पार्क है और मैरीन नेशनल पार्क देखने को मिलता है। और अगेन में मैंने आपको बताया कि जापान के साथ रिलेशन बताता है, तो जापान की अगर हम बात करते हैं तो जापान की जो कैपिटल है वो है टोक्यो और करेंसी है येन, और जो योशिहिदे सुगा जो है यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। Answer is fourth option is the correct answer. Ahmedabad के अंदर इन्होंने इनॉग्रेशन करी। आईसीएस, आईसीएस तुकारमी जो है एक, जो है एक कौन सी स्पीशीज़ है जिनका नाम 26/11 के हीरो तुकाराम ओंबले जी के नाम पे रखा गया। ये आईसीएस तुकारमी जो है ये किसकी, किस चीज़ की स्पीशीज़ है? ये स्पाइडर मकड़ी की स्पीशीज़ है और इनका नाम जो है तुकाराम ओंबले जी के नाम पे रखा गया। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। 26/11 का अटैक हुआ था तो इसमें ये जो पुलिस वाले थे, आपको पता होगा, मूवी भी देखी होगी आप लोगों ने, तो इन्होंने जो है हमले को बचाया भी था और जो कसाब को पकड़वाने में जो सबसे बड़ा हाथ था इनका था। हालांकि इनकी डेथ हो चुकी थी क्योंकि बहुत सारी गोलियाँ लग गई थी इनको, पर इन्होंने कसाब को पकड़ लिया था, ठीक है। और इसीलिए इनको जो है जो इनकी डेथ के बाद जो है अशोक चक्र अवार्ड भी से नवाजा भी गया। इंपॉर्टेंट वन।
तीन गोल्ड मेडल जीते हैं archery world cup stage three in Paris के अंदर। किस जो है हमारी तीर अंदाज ने जीते हैं? तो इनका नाम है दीपिका कुमारी। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। Deepika Kumari is the correct one. Deepika Kumari. प्रधानमंत्री राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी जो हैं उत्तर प्रदेश के अंदर अपने होम टाउन में गए। कहने का मतलब रामनाथ कोविंद जी का जो जन्म है वो कौन से विलेज में हुआ था? उत्तर प्रदेश के that is Parankh, Uttar Pradesh के परौंख गांव के अंदर जो है इनका जन्म हुआ था। सेकंड ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। राष्ट्रपति जो है रामनाथ कोविंद जी जो है हमारे देश के चौदहवें प्रेसिडेंट हैं, याद रखें। उत्तर प्रदेश की बात करिए हमने तो उत्तर प्रदेश के अंदर जो है दुधवा नेशनल पार्क है और यहाँ पे दुधवा टाइगर रिजर्व भी है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, कटेरनिया घाट टाइगर रिजर्व देखने को मिलता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट वन। यहाँ पे देखिए जी, ये हैं सीएम योगी आदित्यनाथ जी, ये है परौंख उनका गांव। Spanish princess Spanish princess of Asturias literature award जो है ये किस किसको दिया गया है? ये अवार्ड दिया गया है फ्रेंच ऑथर एमिनल कैरेर को दिया गया है। एमिनल कैरेर को दिया गया है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। सिर्फ इसको नाम याद करेंगे, answer is C option. Jharkhand state cricket association ने बोला है कि वो इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम बनाएंगे कौन से शहर के अंदर? तो वो बनाएंगे बोकारो के अंदर। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer. Bokaro iron and steel plant भी देखने को आपको मिलता है। झारखंड की अगर हम बात करते हैं तो कैपिटल क्या है इनकी? रांची है। और यहाँ पे आपका जो है बेतला नेशनल पार्क देखने को मिलता है, हजारीबाग नेशनल पार्क है और पलामू टाइगर रिजर्व भी देखने को आपको मिलता है। ये याद रखने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आंसर इसमें fourth, Bokaro is the correct one. कौन से बैंक ने अप्रूव किया है 125 मिलियन डॉलर देने का ताकि केरल के अंदर जो है हम नेचुरल डिजास्टर के लिए प्रिपेयर रहें? केरल के अंदर नेचुरल डिजास्टर के लिए आपके वर्ल्ड बैंक ने 125 मिलियन डॉलर का रुपए देने की बात करी है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा correct answer. Very very important question, clear. और इससे क्या होगा, एक तो पहली बात तो ये प्लानिंग कर सकते हैं डिजास्टर को मैनेज करने की, और दूसरा हेल्थ, वाटर रिसोर्सेज, एग्रीकल्चर और अदर फैक्टर्स को कंट्रोल कर सकती है ये। वर्ल्ड बैंक की अगर हम बात करते हैं तो हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन में 1944 में बना था। डेविड मैलपास जो हैं यहाँ के क्या हैं, दैट इज़ द प्रेसिडेंट हैं। और केरल की अगर मैं बात करता हूँ तो केरल की जो कैपिटल है तिरुवनंतपुरम है। पिनारी विजयन जो है यहाँ के सीएम हैं और आरिफ मोहम्मद खान जो है यहाँ के गवर्नर हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक की अगर मैं बात करता हूँ हेडक्वार्टर यहाँ पे क्या है, मनीला है, मनीला इनके हेडक्वार्टर हैं। और जो है जो दैट इज़ मासासुगु आसाकावा जो है इनके प्रेसिडेंट का नाम है। और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की अगर मैं बात करूं तो इसके जो हेडक्वार्टर हैं बीजिंग चाइना के अंदर हैं। न्यू डेवलपमेंट बैंक हेडक्वार्टर जो हैं शंघाई के अंदर, और रीजनल हेडक्वार्टर कहाँ पे है, जोहान्सबर्ग के अंदर देखने को मिलते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। एंड एनडीबी जो है ब्रिक्स का बैंक है, ब्रिक्स बैंक भी इसको कहते हैं। Answer is B option, World Bank is the correct one, World Bank.
International micro MSMEs day जो होता है हर साल हम किस दिन सेलिब्रेट करते हैं? अंतर्राष्ट्रीय सूक्ष्म लघु और आ, मध्यम उद्यम, दैट इज जून 27। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। अब हमारे देश में जो माइक्रो इंडस्ट्रीज़ हैं उनका इन्वेस्टमेंट होगा आपका मिनिमम आपका वन करोड़, लेस देन वन करोड़, और जो टर्नओवर होगी उसकी पाँच करोड़ होनी चाहिए। स्मॉल स्मॉल की बात करते हैं, आपकी स्मॉल एंटरप्राइजेस की बात करते हैं तो इन्वेस्टमेंट आपकी लेस देन टेन करोड़ होनी चाहिए और जो आपकी दैट इज़ टर्नओवर है वो आपकी पचास करोड़ से नीचे होनी चाहिए, अप टू पचास करोड़ होनी चाहिए। और एक मीडियम की बात करते हैं तो इन्वेस्टमेंट जो होगी आपकी लेस देन ट्वेंटी करोड़, और अगर हम बात करते हैं टर्नओवर की तो वो होगी अप टू हंड्रेड करोड़ की देखने को मिलेगी। और हमारे एमएसएमई मिनिस्टर कौन है? नितिन गडकरी जी, जो हमारे रोड एंड हाईवे मिनिस्टर भी हैं और महाराष्ट्र से ये जो हैं सांसद हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, June twenty seven, June twenty seven is the correct one. ठीक है, चलिए रिलायंस जियो ने कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो है आपकी पार्टनरशिप करी है ताकि वो इंडियंस को ज़्यादा से ज़्यादा फास्ट इंटरनेट प्रोवाइड कर सकेंगे? तो ये इन्होंने पार्टनरशिप करी है गूगल क्लाउड्स के साथ। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और रिलायंस जियो की बात करते हैं तो चेयरमैन सीईओ कौन है यहाँ के? मुकेश अंबानी है, याद रखें, इंपॉर्टेंट आंसर इसमें सी। गूगल की बात करते हैं, गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। सुंदर पिचाई जो है इनका नाम है और हेडक्वार्टर है आपके कैलिफोर्निया के अंदर। अमेज़ॉन की अगर मैं बात करता हूं तो अमेज़ॉन के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? दैट इज़ इन द जो सीईओ का नाम इंपॉर्टेंट है, सीईओ जो है सीटल, वैसे तो सीटल आपके सीटल के अंदर आपके हेडक्वार्टर हैं अमेज़ॉन के, बट आपको मेन इंपॉर्टेंट ये पता होना चाहिए कि इसके जेफ बेजोस जो हैं इनके दैट इज़ द चीफ का नाम है, सीईओ का नाम है। माइक्रोसॉफ्ट के जो सीईओ हैं वो हैं सत्या नडेला, सत्या नडेला। और इंटेल के जो हैं वो कौन है? That is Patrick, Patrick, Patrick P Gelsinger, ये इनके सीईओ हैं। आंसर इसमें C option, Google Cloud is the correct answer. Ballistic missile Agni P, Agni prime जो टेस्ट फायर करेगी डीआरडीओ द्वारा रिसेंटली, तो ये कौन सी रेंज के अंतर्गत आती है? ये आती है एक हज़ार से दो हज़ार किलोमीटर के बीच में। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, A option is the right one. Clear. और डीआरडीओ की बात करते हैं, अच्छा अग्नि की बात करें सरफेस टू एयर मिसाइल है ये। डीआरडीओ की बात करते हैं हमारा, तो डीआरडीओ के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली के अंदर 1958 में बना था। जी सतीश रेड्डी जो हैं यहाँ के क्या हैं? चेयरपर्सन हैं। इंपॉर्टेंट वन, क्लियर। अब यहाँ पे देखिए जी अग्नि मिसाइल की बात करते हैं तो यहाँ पे जो सॉरी ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है आपकी, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है अग्नि, ठीक है। और यहाँ पे जो है अग्नि वन जो है सेवन हंड्रेड किलोमीटर, ये दो हज़ार किलोमीटर के बीच में, ये आपकी पच्चीस सौ किलोमीटर में, और अग्नि वन, अग्नि फोर जो है पैंतीस सौ किलोमीटर की रेंज में, अग्नि फाइव जो है आपको पचपन सौ से अट्ठावन सौ किलोमीटर की रेंज में, तो ये देखने को आपको मिलती है। So this is very important Agni missile, very very important. Agni prime जो है हज़ार से दो हज़ार किलोमीटर के बीच में है, ठीक है।
चलिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है आपका शिफ्ट कर दिया गया है कोविड नाइन्टीन को देखते हुए, तो ये अब कौन से कंट्री के अंदर देखने को आपको मिलेगा? यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट के अंदर देखने को मिलेगा, यूएई के अंदर। अब बात करते हैं बीसीसीआई की बात करते हैं तो BCCI board of control for cricket in India, जिसके जो हेडक्वार्टर हैं, जिसके जो हेडक्वार्टर हैं वो हैं आपके वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के अंदर, और सौरव गांगुली चेयरपर्सन हैं, राजीव शुक्ला जो हैं यहाँ के वाइस प्रेसिडेंट हैं, और मेंस कोच की बात करें तो रवि शास्त्री हैं, और विमेंस कोच की अगर हम बात करें तो रमेश पवार आपके हैं। आईसीसी की बात करें तो दुबई यूएई के अंदर हेडक्वार्टर हैं, चेयरपर्सन है ग्रेग बाकले, ग्रेग बाकले जो है चेयरपर्सन है, डिप्टी चेयरपर्सन का नाम है Imran Khawaja. Answer is B option is the correct answer. Acting chief justice बताइए, chief justice of that is Himachal Himachal Pradesh high court के कौन बनाए गए हैं? तो वो बनाए गए हैं रवि विजय कुमार मलिथ मलिमथ। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। हाई कोर्ट के जज की जो सैलरी होती है वो होती है ढाई लाख, जो चीफ जस्टिस की बात कर रहा हूँ ढाई लाख रुपए होती है, दो लाख पच्चीस हज़ार जो है अदर जजेस की होती है। और जो है आपका हाई कोर्ट के जज को अपॉइंट कौन करता है? गवर्नर अपॉइंट करता है, याद रखें। और हिमाचल के जो गवर्नर है वो कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। और सीएम कौन है यहाँ पे? जयराम ठाकुर। और कैपिटल है शिमला। और प्लस यहाँ पे पिन वैली नेशनल पार्क है, सिम्बलवाड़ा नेशनल पार्क है, इंदर किला नेशनल पार्क है, Kheer Ganga, great Himalayan national park देखने को मिलते हैं। Answer is fourth option is the correct answer, Ravi Malimath. National Institute of Technical Teachers Training and Research, इसके जो चेयरपर्सन डायरेक्टर हैं वो कौन अपॉइंट किए गए हैं? Director of N T N I triple T R, ये कहाँ पे हेडक्वार्टर है? ये कोलकाता के अंदर है। और इसके जो चेयरपर्सन डायरेक्टर अपॉइंट किए गए हैं उनका नाम है उषा नाटेसन। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा correct answer, Usha Natesan is the right one. Union government ने एक्सटेंड कर दिया डेडलाइन इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की promotion scheme FAME two till which year, मतलब उन्होंने डेडलाइन जो है आपकी बढ़ा दी है कि हाँ आप फेम स्कीम को प्रमोट कीजिए। फेम का मतलब क्या है? Faster adoption and manufacturing of the hybrid and electrical vehicle two. और इन्होंने जो इसकी एक्सटेंशन कर दिया, डेडलाइन कर दी है 2024 तक कर दी है। आंसर इसमें क्या बनेगा? वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, वन ऑप्शन। 2019 में फेम स्कीम जो आई थी तीन साल के लिए लगी थी, लेकिन अब एक्सटेंड करके हमने 2024 31 मार्च तक जो है इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। फेम स्कीम की बात करें तो ये आपका national electrical mobility mission plan के अंतर्गत देखने को आपको मिलता है। Answer is one option is the right one, one option is the correct one. Attorney general है हमारे वे के वी के के वेणुगोपाल जी, तो इनका जो लाइफ टेन्योर है मतलब अटॉर्नी जनरल का वो कितना साल बढ़ा दिया गया है? तो एक साल बढ़ा दिया गया और आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और गवर्नमेंट के ऊपर अगर आप कोई भी केस करते हैं सिविल केस, तो अटॉर्नी जनरल आपका वो केस लड़ता है गवर्नमेंट को बचाने के लिए। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, one year is the correct answer. Statistic day जिसे हम कहते हैं सांख्यिकी दिवस, ये हम कब सेलिब्रेट करते हैं? उनतीस जून को। और नेशनल स्टैटिस्टिकल डे होता है ये कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए world statistical world statistical day कब होता है, वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे कब होता है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे। नेशनल वाला 29 जून को, क्योंकि इस दिन होती है पीसी महालनोबिस जी की बर्थ एनिवर्सरी, पीसी महालनोबिस जी की। और ये वही हैं जिन्होंने नेहरू महालनोबिस प्लान दिया था, सेकंड फाइव ईयर प्लान, जिसमें इंडस्ट्री के ऊपर फोकस किया गया था। 56 से 61 तक वो ईयर आपका चला था। तो आंसर इसमें twenty ninth of June is the correct answer, twenty ninth of June. और हमारा जो आपका Indian Institute of Indian Statistical Institute जो है वो कहाँ पे है, that is in the Kolkata. Answer is D option is the correct answer, twenty ninth of June. पहला स्विमर बताइए जिन्होंने इंडिया से क्वालिफाई किया है टोक्यो ओलंपिक गेम्स के अंदर, और वो कौन है, that is the आपका नेम कौन है इनमें, that is Sajan Prakash. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। पहले स्विमर जो टोक्यो ओलंपिक्स के अंदर क्वालिफाई किया है, और 2020 के अंदर होनी थी समर ओलंपिक्स, लेकिन अब हमारी 2021 में होगी जुलाई मंथ के अंदर। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा correct answer, B option, that is Sajan Sajan Prakash. Answer is Sajan Prakash is the correct one. Formula one driver हैं जिन्होंने टाइटल जीता जीता है, that is the Styrian Grand Prix 2021। तो ये किसने जीता है? तो ये जीता है मैक्स वेस्टैपेन ने जीता है। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, मैक्स वेस्टैपेन। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? डच ड्राइवर हैं, बेल्जियन डच ड्राइवर देखने को मिलते हैं। आंसर इज वन ऑप्शन. ये देखिए जी, रेड बुल के जो हैं चलाते हैं ये। अब यहाँ पे क्विज है, कुछ क्वेश्चन है और फटाफट आंसर दीजिए, मैं सारे पढ़ूंगा। हमारे देश के अंदर नेचुरल गैस, प्राकृतिक गैस सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है? सी फेरियर जो नाविक होते हैं उनका अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? बुद्धिस्ट मठ है आपकी तवांग मोनेस्ट्री, वो कहाँ पे है? अस्ताना जो है कैपिटल किसकी है? असम के गवर्नर का नाम बताइए। तुंगनाथ टेम्पल जो है कौन सी इंडियन सिटी में है, डिस्ट्रिक्ट में, स्टेट में? रौथ नाच जो है फोक डांस है कौन सी स्टेट का? न्यूयॉर्क जो है कौन सी रिवर के किनारे पे है? पॉपुलेशन वाइज जो है हमारी इंडिया की सबसे छोटी सी स्टेट कौन सी है? हमारे इंडिया की जो कोस्टल बाउंड्री लगती है उसका लार्जेस्ट एरिया कहाँ पे है? बाबा एटॉमिक जो बाबा न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर जो है आपका कौन से शहर में है? तो start with the first question. देखिए नेचुरल गैस जो प्रोड्यूस हो रही है हमारी सबसे ज़्यादा वो बॉम्बे हाई में होती है। और नाविकों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है वो आपका है 25 जून, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून। और तवांग यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में देखने को आपको मिलती है। अस्ताना जो है ये कैपिटल है कजाकिस्तान की। असम के जो गवर्नर हैं उनका नाम है जगदीश मुखी। और तुंगनाथ टेम्पल जो है ये कहाँ पे है? चमोली डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड के अंदर, चमोली डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड के अंदर देखने को मिलता है। रौत नाच जो है ये फोक डांस है कहाँ का? छत्तीसगढ़ का। और न्यूयॉर्क जो है हडसन रिवर के किनारे पे है, हडसन रिवर के किनारे पे। सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट जो है आपकी पॉपुलेशन वाइज सिक्किम है। कोस्टल बाउंड्री सबसे ज़्यादा जो बड़ी है वो गुजरात की है। बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो है आपका कहाँ पे है? मुंबई के अंदर देखने को मिलता है। So these are the quiz. अब कुछ जो है राउंड अप करते हैं फटाफट जो करंट में थे। अभिमन्यु मिश्रा जो 12 साल के खिलाड़ी हैं, ये ग्रैंड मास्टर बने हैं चेस के अंदर, बहुत इंडियन ओरिजिन बॉय हैं ये, और अभी ये न्यू जर्सी से बिलोंग करते हैं। और सबसे कम एज में बनने वाले ग्रैंड मास्टर जो हैं ये बने हैं। इंडिया ने पहला अपना इंडिजिनस, अपनी खुद से बनाया गया एयरक्राफ्ट जो है आईएनएस विक्रांत, जो कमीशन करेंगे 2022 में, 75 साल कंप्लीट हो जाएंगे हमारी देश की आज़ादी को, तब ये इसको कमीशन करेंगे। जैकोबाबाद जो है पाकिस्तान सिंध प्रोविंस के अंदर एक शहर है जो सबसे ज़्यादा टेम्परेचर यहाँ पे देखने को आपको मिला था अभी हाल फिलहाल में। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने 1 जुलाई यानी कि नेशनल डॉक्टर्स डे के ऊपर पचास हज़ार करोड़ रुपए का जो है आपका क्रेडिट गारंटी स्कीम चलाई है, जिसके कारण जो है हम हेल्थ इंश्योरेंस हेल्थ हेल्थ को जो है हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को और भी बढ़ाएंगे। पचास हज़ार करोड़ रुपए क्रेडिट गारंटी स्कीम के अंदर लेके आए हैं। इंडियन ड्रग मेकर हैं जिनका नाम है जाइडस कैडिला, इन्होंने एक वैक्सीन बनाई है जिनका नाम है जाइकोव डी, जाइकोव डी जो एमरजेंसी एमरजेंसी यूज़ के लिए कोविड नाइन्टीन के लिए जिन्होंने अपनी अर्जी drug controller general of India को दे दी है। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। नेशनल डॉक्टर्स डे एक जुलाई को होता है, लेकिन इस दिन जो आ, किसकी मेमोरी में मनाते हैं हम, physician B C Roy. B C Roy award जो होता है वो मेडिसिन फील्ड में होता है। वन महोत्सव 2021 जो है आपका एक हफ्ता लंबा सेलिब्रेशन है 1 जुलाई से 7 जुलाई के बीच में, तो ये सेलिब्रेट हम कर रहे हैं इस टाइम पे। So this is very very important, clear. So guys ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। आई होप आपको मजा आएगा। लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए। बाकी जो अपडेट्स होंगे वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिलते रहेंगे। यहाँ पे Dr Vipan Goyal के नाम से one lakh thirty two thousand plus बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर भी मुझे आप फॉलो कर सकते हैं। मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं। अगर आपके गवर्नमेंट एग्जाम में जीएस पार्ट आता है जिसमें polity, history, geography, science, economics वाले पार्ट आते हैं, तो उसके लिए मेरे दो कोर्सेज बनाए गए हैं। एक तो मेरा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स जिसके अंदर हमने chapter wise, topic wise MCQ discuss किया डिटेल में। यहाँ पे SSC, railway, defence, state exam, state PCS के भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने अलग से फोल्डर बना के तैयार किए हैं। आठ जुलाई तक इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं विपन टेन कूपन कोड लगा के। जीएस कोर्स मेरा पूरा का पूरा जो है थियरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग क्या है इसके अंदर हमने डिस्कस किया है। वीआईपी 500 कूपन कोड लगाएंगे तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा। अब आप इन कोर्सेज को कहाँ से परचेज कर सकते हैं, या तो हमारी ऐप के ऊपर, Study IQ ऐप के ऊपर, या फिर आप वेबसाइट से study I Q dot com. जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे दिखेगा best selling courses, view all का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को आप दबाएंगे, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको दिखेगा तीसरे नंबर के ऊपर और जीएस कोर्स आपको नजर आएगा चौथे नंबर के ऊपर। सो जो भी आपको कोर्सेज अच्छे लगे परचेज करें, प्रिपरेशन को आगे बढ़ाएं। Thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.